हेलो इंजीनियर्स, उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मैं आर के मिश्रा engineers अड्डा पे स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि SSC JE 2024 का notification आउट हो चुका है। This video is for you. कई दिनों से मैं सोच रहा था कि आप लोगों की क्वेरी को इकट्ठा करके इकट्ठा करके एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिसमें आप लोगों के हर तरह के सवालों का जवाब हो। क्योंकि देखो, फॉर्म फिलिंग प्रोसेस शुरू हो चुका है, आप लोगों के मन में आ भी रहा होगा कि हम फॉर्म फिलिंग प्रोसेस को कंप्लीट करें या नहीं करें। तो बच्चों, बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर आप लोगों के ले करके एक मैं आप, आपको ऐसा वीडियो बना रहा हूं जो शायद इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को किसी भी तरह का डाउट नहीं रहेगा। ये मेरा आप लोगों से मतलब कि जिसको बोलते हैं ना कि वादा है। तो एक बार सभी लोग आ जाओ और सेशन की शुरुआत भी कर देते हैं आप लोगों के लिए आज का, और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग आ भी गए होंगे। तो देखो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि पहला जो डाउट आप लोगों को हो रहा है कि यार एज का जो कैलकुलेशन है वो कौन से रेफरेंस डेट को माना जाएगा। तो यहाँ पे याद रखना, एज वगैरह जो भी कैलकुलेट की जाएगी 1/8/2024 के बेसिस पे, और इसी डेट के पहले आप लोगों का डिग्री या डिप्लोमा का रिजल्ट भी डिक्लेयर होना चाहिए। इस बार एक सवाल आप लोगों का ये भी बन रहा है, क्या परसुइंग के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं कि नहीं? तो डेफिनेटली एलिजिबल हैं, बट सर बशर्ते ये कि अप्रैल चल रहा है, तो 1/8/2024 के पहले आप लोगों का रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो ये आप लोगों के जो लोग पास आउट हैं वो तो एलिजिबल ही हैं। तो यहाँ पे इस बार थोड़ा सा ये संशोधन किया गया है, तो इसमें थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। दूसरा मैं आपको बता दूं बच्चों की आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि क्या एससी और एसटी के लोगों को मैक्सिमम एज लिमिट कितना होना चाहिए, तो 37 साल, और ओबीसी को 35 साल, क्योंकि सीपीडब्ल्यूडी एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहां पे हमारा मैक्सिमम एज लिमिट कितना है, 32 साल है। रेस्ट ऑफ the सभी डिपार्टमेंट्स में हमारा मैक्सिमम एज लिमिट कितना है भाई, 30 साल है। तो अब ये सवाल आप लोगों के मन में बहुत सारा बन रहा होगा, तो ये चीज अब एक जो हमारे सभी लोगों के मन में सवाल होगा, क्या बीआरओ में फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल नहीं है। बीआरओ के लिए जो अपर एज लिमिट है ओबीसी के लिए, <clears throat> यहां पे मैं आपको बता दूं तो 33 साल, ओबीसी के लिए 33 साल, एससी और एसटी के लिए 35 साल। यहां पे याद रखना, बहुत सारे बच्चे ये पूछते हैं कि क्या डिग्री वाले स्टूडेंट्स को किसी भी तरह का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है? बिल्कुल नहीं है। हाँ, अगर आपका डिग्री है सिविल इंजीनियरिंग से या equivalent related to civil engineering, आप एलिजिबल हो। साथ में आप लोगों को अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, क्या कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा हो, तो आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस हो यहां पे planning, execution, maintenance and civil engineering से।
<coughs> बच्चों के मन में सवाल एक और बनता है इसमें यार कि जो एक्सपीरियंस है वो आ, मतलब कहाँ से हासिल करें। भाई अगर आपने काम कर रखा होगा तो भी तो। हाँ, इसमें एक सवाल बनता है कि आपके पास सैलरी स्लिप नहीं है या आपने बहुत पहले काम किया है, पहले काम करने का तरीका अलग है। भाई देखो कुछ नहीं, कंपनी का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। हाँ, जब कंपनी में वेरिफिकेशन हो तो कंपनी रिप्लाई करे कि हाँ इन्होंने हमारे यहाँ काम किया है। ये बात इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, राइट। तो इसमें आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब देखो इसमें एक चीज जो निकल के आता है ना कि मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में सेम चीज है। आपने अगर बीटेक कर रखा हो तो किसी भी तरह का एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा हो तो आपको एक्सपीरियंस की जरूरत है। एज लिमिट दोनों में सेम है, ये चीज आप लोग दिमाग में रखिएगा। अब मैं आपको बता दूं, ठीक है, ये चीज अब इसमें हमने आपको बता दिया कि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की कट ऑफ जो होती है कंबाइंड बनती है, सिविल की कट ऑफ सेपरेट बनती है, ये चीज याद रखिएगा। बीआरओ एक रफ एंड टफ है, जो लोग मेडिकली फिट होते हैं ज्यादातर से वो बीआरओ में जा सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, राइट। अब यार बाकी लोग भी एक बार आप, आप लोग आ जाओ। अच्छा, एक क्वेश्चन आप लोगों के मन में बन रहा था कि ब्रह्मपुत्र बोर्ड मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंतर्गत आता है सिविल इंजीनियरिंग का, इसमें लिखा हुआ है कि थ्री ईयर डिप्लोमा। तो मेरे बच्चों एक बात दिमाग में बैठा लो, पूरे SSC JE के नोटिफिकेशन में जहां जहां थ्री ईयर डिप्लोमा लिखा होगा वहां वहां BTech students by default eligible हो। तो आप अगर सौ बार पूछोगे ना तो बहुत सारे बच्चे मेरे पढ़ाए हुए ज्वाइनिंग भी दिए हैं इस चीज़ का। तो आपको निश्चिंत होकर के जहां जहां डिप्लोमा लिखा है वहां वहां आप एलिजिबल हो। तो ये चीज़, इसमें अपर एज लिमिट तीस साल है, लेकिन रिलैक्सेशन के बेसिस पे भाई आप लोग इसको देख सकते हैं। गुड इवनिंग यार। तो ये हमारा ओबीसी के लिए यहाँ पे अगेन एज एक आठ दो हज़ार चौबीस रेफरेंस काउंट किया जाएगा। अब सेंट्रल वाटर कमीशन जो पुराना हमारा एडजेक्टिव है, बैचलर डिग्री या डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपका होना चाहिए मैकेनिकल के लिए, और वही बैचलर डिग्री अथवा डिप्लोमा। अच्छा, एसएससी भी गजब करता है, जब आप यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं तो यहाँ भी तो ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन नहीं लिखोगे आप। मतलब बच्चों को हमेशा परेशान करने की आदत एसएससी ने बना रखा है। भाई आप यहाँ पे यही क्वालिफिकेशन मेंशन कर सकते हो और आप यहाँ पे डिग्री एंड डिप्लोमा दोनों का सजेशन देते हो, तो आपको यहाँ पे ऐसे मेंशन कर देना चाहिए था ना। मेरे को ऐसा व्यक्तिगत तौर पे मुझे लगा, तो ये एसएससी को करना चाहिए था। अच्छा, अब चलो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि ये सीपीडब्ल्यूडी का। अब इसमें देखो इन सब में मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इन सब में हमारा मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, आपको सोचने की जरूरत ही नहीं है।
अच्छा, अब दूसरा मैं बात करूंगा बेटा, सेंट्रल वाटर सबसे ज्यादा अब तक का मेरे को जो रिप्लाई देना पड़ा है इस डिपार्टमेंट का है भाई, सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट का। भाई इसमें देखो इलेक्ट्रिकल का पोस्ट इलेक्ट्रिकल का, लेकिन यहाँ पे डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों एलिजिबल हैं। और लास्ट टाइम 2023 में सिलेक्शन भी बच्चों का हुआ है और ज़्यादा सिलेक्शन मैकेनिकल का हुआ है, लेकिन इसके पहले इलेक्ट्रिकल का हुआ है। सिलेक्शन किसका होगा ये बात की बात है, लेकिन दोनों ब्रांच एलिजिबल हुआ। और सबसे बड़ी बात इसमें भी लिखा है वही सेम चीज डिप्लोमा। तो मेरे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने बीटेक कर रखा है और वो एलिजिबल है। तो यहाँ पे सिविल की अलग पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल की अलग पोस्ट है। सिविल में भी सेम कंडीशन है, यही एक इकलौता डिपार्टमेंट है जिसमें अपर एज लिमिट 32 साल है। रेस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट में अपर एज लिमिट कितना है, 30 साल है। जनरल के लिए 32 साल है, जैसे आप अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 32 साल है, ओबीसी के लिए 35 साल, एससी और एसटी के लिए 37 साल, क्योंकि रिलैक्सेशन मिल जाता है यहाँ पे। ये चीज समझने की कोशिश करिएगा, है ना। फिर उसके बाद centre water and power station, power research station, again मैं आपको बता दूं इसमें डिग्री एंड डिप्लोमा दोनों एलिजिबल है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है यार, मैं आपको बता दूं, ठीक है। और यहाँ पे देखो same centre water and power research station में यहाँ पे आप लोगों को ये है, तो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। फिर उसके बाद आप लोगों का directorate of quality naval ministry of defence में यहाँ पे मैकेनिकल की पोस्ट है, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अगर डिग्री है कर रखा है तो आप विदाउट एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल हो। हालांकि अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो 2 साल का एक्सपीरियंस इसमें चाहिए आपको, ये चीज़ याद रखिएगा। इलेक्ट्रिकल में सेम चीज़ आपका इलेक्ट्रिकल में भी। एक सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के मन में आएगा, क्या यार अगर हमारा डिप्लोमा मैकेनिकल से नहीं है, मैकेनिकल से रिलेटेड इक्विवेलेंट ब्रांच में है, तो यार आपका डिग्री किसी भी ब्रांच का हो, लेकिन आपके सर्टिफिकेट में मेंशन होना चाहिए डिग्री अथवा डिप्लोमा जो भी है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से। जैसे उत्तर प्रदेश में ऑटो प्रोडक्शन से बहुत सारे बच्चे डिप्लोमा करते हैं, तो production engineering is the part of mechanical engineering. और एक बच्चा सवाल पूछेगा इलेक्ट्रॉनिक्स के लोग एलिजिबल हैं कि नहीं, तो यार इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं पार्टिसिपेट करता है। फरक्का बैरेज में आपका देखिएगा यहाँ पे सेम है, फरक्का बैरेज में किसी भी तरह का एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, जो ब्रांच मेंशन है उसमें आप लोगों का डिग्री अथवा डिप्लोमा होना चाहिए। तो ये eligibility criteria को लेकर के बहुत सारा कंफ्यूजन था, तो मुझे लगा एक वीडियो बना करके आप लोगों के डाउट को क्लियर कर देना चाहिए। तो ये मैंने आप लोगों को ministry of military engineering service में देखो 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए भाई डिप्लोमा के लिए, बाकी किसी को किसी भी तरह का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। तो ministry of military engineering service में सिविल की अलग कट ऑफ बनेगी, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल की अलग कट ऑफ, मतलब कंबाइंड कट ऑफ बनेगी। और एक चीज़ याद रखना, एक नेक्स्ट एनटीआरओ में सिविल की वैकेंसी है तो सिविल का ही आपका डिग्री एंड डिप्लोमा होना चाहिए। एज लिमिट हमारा 30 साल है। 100 बार बोलूंगा कि क्या फाइनल ईयर के लोग एलिजिबल हैं? यस एलिजिबल हैं, बट 1/8/2023 के पहले रिजल्ट मस्ट भी क्या होना चाहिए, डिक्लेयर होना चाहिए। ये चीज आप लोगों को समझना है बस, ठीक है।
और बाकी रेस्ट ऑफ द चीज़ें तो हमारी सेम है यार। तो नोटिफिकेशन आ चुका है, हम सबको इसकी प्रिपरेशंस में लग जाना चाहिए। अब तो देखो रेगुलर एक शाम को छः बजे क्रैश कोर्स में शुरू किया हूँ, और बीटेक वालों के लिए किसी भी डिपार्टमेंट में एक्सपीरियंस की ज़रूरत चाहिए ही नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, चाहिए सॉरी नहीं चाहिए। तो हमें अब प्रिपरेशंस में लग जाना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा, और आप लोग लग भी रहे हैं, अच्छा लग रहा है। तो बच्चों आप लोग एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको प्रिपरेशंस करनी है तो करो ज़बरदस्त तरीके से और अड्डा के साथ शुरू करो। सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल की महापैक आपको आज मिल जाएगा सत्रह सौ पचास रुपये में, जो कि मोस्ट अफोर्डेबल है। सबसे ज़्यादा सिलेक्शन इसी बैच से होता है, क्योंकि ये पैकेज ऐसा है जिसमें SSC JE 2024 का जितने भी बैचेज हैं, आरआरबी JE के बैचेज, जितने सारे एग्जामिनेशन हैं, सबके बैचेज इसमें मिल जाता है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के महापैक को ज्वाइन कर सकते हैं बाय यूजिंग द, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे कोड जो लगाना है वाई दो सौ एक कूपन कोड ही लगाना है। डबल वैलिडिटी मिलेगी, साथ में आप लोगों को लोवेस्ट प्राइस में भी मिलेगा। और मुझे भरोसा है कि आप लोग यार देखो, अगर मेहनत से तैयारी करोगे तो आपको तैयारी आपका बेकार नहीं जाएगा, ये मैं अच्छे से जानता हूँ, ये मैं अच्छे से जानता हूँ। और इस बार एनी how आप लोगों को सिलेक्शन लेना है, मैं आपको हमेशा बोलूंगा सिर्फ पढ़ाई करो सिलेक्शन के लिए, कुछ भी हो जाए हमें इस बार सिलेक्शन लेना है, ठीक है। और मुझे लग रहा है कि अब तो आप लोगों के कोई डाउट नहीं हो, अगर कोई डाउट हो तो वीडियो के नीचे कमेंट में बता देना। Thank you. और अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो यार एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, और रेगुलर।